एक लड़की एक साथ दोनों ब्रदर के साथ अफेर करती है, उन दोनों ब्रदर्स को उस लड़की के साथ जा कर एक नई लाइफ स्टार्ट करनी थी, उन्हें पैसों की जरुआ थे जिसके लोग गलत रास्ता चूज करते हैं, जिससे सब लोगों की लाइफ एक बहुत ही वी स्टार्ट होती हैं और हम उमारे मेन करेक्टर जीना और एंडी को इंटिमेट होता देख सकते हैं, यह वैगेशन के लिए न्यूयोक से दूर प्राजल में आए हुए हैं, अपनी सब वरीज को छोड़कर इन्हें यहाँ पर रहना बहुत ही अच्छा रगता है, जिना क इसके बाद हम एक ओल लेडी को जोलरी शॉप में देखता है, शॉप अपन करने के बाद एक आदमें उसे लूटने के लिए आगया, उसे गंदी खाता है और सब को जोलरी देने के लिए कहता है, वो बैचारी ओल लेडी बहुत है डर गयी थी, इस रॉबरर के पास उनके स शूब्조 चावी निकाली थी, वहां पर गण भी थी, वो लेकर उसे शूट कर देती है, रॉबर राण ने पहलार उस ओल लेडी को शूट कर दिया, उसकी गां नीचे कर गए और वहां से भी न किषिश कर रहा था तो लेटी फिर से उसे शूट करकर मार डालती है कायलोकर उस शौब से भाहर नेकला तो उसका पार्टनर बहुत ही ज़ादा डर जाता है और वहाँ से भाग गया जो आद में भागा है वो हमारा और एक मेन क्यारेटर है इसका नाम है हैंग अब हमें हैंग की backstory पता चलती है तीन दिन पहले अपने बेटी का गेम देखने के लिए गया हुआ था यावर हैंग का ब्रदर एंडी भी आया हुआ है हैंग अपने बेटी से बहुत प्यार करता है और उसकी वाइब से उसका डिवास हो चुका है आजकल उसे चैल्ड सपोर्ट देने के लिए भी पैसों के बहुत जरूरा है ये बात एंडी को पता है वो अपने बेटी को घर पर छोड़ने के लिए तो उसकी वाइब भी उसे बहुत गाल्या देती है लास्ट कुछ मंस की पैसे उसने उसे दिये नहीं है हैंग अपने बेटी को एक अच्छा एजुकेशन देना चाहता था तो इसके लिए बहुत ट्राय कर रहा था रात में उसके ब्रदर एंडी नो इसे बार में बुला है एंडी कहता है कि मेरे पास एक आइड है ये बहुत ही इजी मनी होगा हम एक प्लेस लूट सकते है हैंग ने कहा कि ये तो बहुत ही सीरियस क्राइम है ये समय नहीं कर सकता एंडी ने कहा कि इतना भी कुछ भी सीरियस नहीं है यहाँ पर किसी का भी कोई भी नुकसान नहीं होगा कोई हर्ड नहीं होगा मुझे बताए कि तुम्हें पैसों की ज़रूरत है तो एक काम तुम्हें कर लेना चाहिए हैंग ये सब करने के लिए रेडी नहीं था पर फिर भी वो डिटेल मांगता है प्रेंडी ने का जब तक तुम मान नहीं जाते है तब तक तुम्हें कोई भी डिटेल्स नहीं मिलेगी। अगली दिन हैंग काम से जल्दी घर जाता है क्योंकि इसका जीना के साथ अफेर चल रहा है। इंटिमेट होने के बाद हैंग जीना से जाता है हम दोनों को दूर चले जाना चाहिए। जीना कहती है कि तुम्हारे पास कोई भी पैसा नहीं है। तुम्हारे बहुत सारे प्रॉलम्स हैं और इससे हम नहीं बच सकते हैं। हैंग ने कहा कि मैं सब कुछ solve कर दूँगा तुम सिर्फ आने के लिए हाग कहो जेना कहती कि हमारी relationship simple है इसे simple ही run देते हैं रात में हैंग अपनी बेटी का play रेखने के लिए उस वर बहुत ही proud था उसकी बेटी कही थी कि मुझे ट्रिप पर जाना है इसके लिए उसे hundred dollars लगने वाले थे हैंग ने इसके लिए हाग का पर उसके पास कोई भी पैसे नहीं थे तो directly एंडी की पास आ जाता है तो वो plan के ब हम जो भी लूटेंगे यह सारे वैसे फिर से हमारे parents को मिल जाएंगे यहाबर कोई भी हर्ट नहीं होने वाला एक डे उसका fix था जहाबर उनके शॉप पर 70 एसकी एक lady काम करती थे उसे कुछ भी दिखता भी नहीं था तो उससे सब कुछ सामान चुरा रहे हैं बहुत ही easy हो था हैंग अभी यह काम करने के लिए अंशुर था तो एंडिन उसे 2000 डॉलास थे उसने कहा कि देखो तुमारे कितने प्रॉलम्स इससे सौल होंगे और इसके बाद तुम मुझे आंसर बताना इस robbery से दोनों को बहुत फायदा होगा वो एक नई life start कर सकेंगे राद में हैंग एक बार्टेंडर से मिलने के लिए है जिसके बारे में उसे पता है कि कभी-खभी illegal काम भी घरता है यह काम करने के लिए हैंग ने उसे मना लिया और कुछ पैसे भी दे दिया 2000 डॉलर्स के अपने wife के पैसे भी हो दे देता है इसके बाद robbery का दीना है हैंग उस बार्टेंडर को जिसका नाव बाबी उसे लेने के लिए उसके घर पर आता है घर पर बाबी के एक wife और चोटा सा बेटा था ब्रिकफास्ट करने के बाद हो निकल जाता है एक जगा बर है निकलो तो गाड़ी रखना बाबी ने अपने साथ एक डिस्क लाई थी जिसे सुनने के बाद रॉबरी के लिए रेडी था जैसे कि बाबी को उस ओर लेड़े ने मार दिया था हैंग इसके बाद बहुत ज़्यादा डर गया था सारा मेकप उसने निकाला और फिर वो एंड करने वाले एंडे ने बड़ा फ्रॉड किया था जिसके बारे में अब उन्हें पता चल जाएका उसका टेंशन दोर करने के लोग ड्रग डिलर के पास और वहां पर जाकर हो हाई हो जाता है उसे हो गहता है कि जो मैं काम करता हो यहाँ पर सब कुछ चीज़े एक सिस्टम के थ्रू चलती है उसी तरीके का सिस्टम मेरे लाइब में कुछ भी नहीं है उसकी पूरी लाइब बरबाद हो चुकी है ड्रग डिलर ने कहा कि इस सब के बारे में अपनी वाइब से बात करो एंडी कभी भी अपनी प्रॉब्लम जीना को नहीं बताता है जालाने के बाद फि दिन वो एक शौप में आया जहां पर इलीगल जोलरी बाय की जाती है तो शौप उनने से बात करता है और कहता है कि क्या अब भी तुम्हें काम करते हो और मैं इनको लग रहा था कि एंडी शायद पुलीस है तो अपना काड उसे वेकर चला जाता है कि मेरे बारे में तुम कर सकते हो इसके बाद ये एंडी ने हैंग को एक काम करने के लिए रेडी किया था जब सब कुछ गरबड हो गए तो उनके फादर का हस्पिटल से उने कॉल आता है हस्पिटल में आने के बाद उने पता चला कि उनकी मदर की डेथ हो चकिया शौप में कोई दूसरी ओल ग्याद के स्टोरी से प्रता चलता है इनके फादर का नाम था चार्ल और मदर का नाम था ने प्रौबरी के दीन फादर के आइकजाम थैं तो वहाँ पर वह जाने वाले थे रात में ने को कॉल आया जो ओड़ लेडी वहाँ पर काम करते थी उससे किसी और काम के लिए बहा पुरा लगता है, डॉक्टर ने उसे कहा कि आपकी वाइब ब्रेंटेट है, हम कितना भी कुछ भी करें, पर फिर भी वो ऐसी तरीके से रहेगे, ये सब चीज़े हैंग हैंडल नहीं कर पाता, और वासर चला गया था, अरली दिन बेबर में बावबी की फोटो चपी थी, ये खुद इसके बारे में बहुत रिसर्च किया, पर फिर भी कही पर भी नहीं पोश्ट है, कुछ दिन गुजर चुके थे, हैंडी ने कहा कि आपको मदर को लेकर डिसीजन लेना पड़ेगा, इस तरीके से हमेशा मशीन की मदद से उने जिन्दा नहीं रख सकते, इसके बाद मदर का फिनरल हुआ, हैंग को बहुत ज़्यादा गिल्टी लग रहा था, तो जल्दी से हाँ से हो चला जाता है, फिनरल के बाद चार्स ने फिर से पुलीस आफिसर को कॉल करने की कोशिश किये, पर उसका कॉल कोई भी उठा नहीं रहा था, वो पुलीस से भी अब तंग चुका है, इसके बाद फ्लैश बैग में, हैंग ने रॉवरी के बाद क्या किया था, इसके बार में पता चलेगा, वो गाड़ी के ओपर के अपने सारे फिंगर पींस मिटा देता है, उसने एक आर रेंड पर ली थी, तो उसे वो रिटन कर देता है, उसे अपनी बेटी का कॉलाता है, जिसने उसे 100 डॉलर्स मांगे थे, उसने अब तक उसे वो दिये नहीं है, हैंग के बाद कोई भी पैसे नहीं, तो उसकी डॉटर भी उसे बहुत भला बुरा कहती है, रात में हैंग और एंडी मिल, हैंग ने बहुत ज़ादा घुसा था, वो गुचता है कि क्य पुलिस हमारे बारे में पता कर सकते हैं, हैंग ने कहा कि यसा नहीं होगा, उसने कार रेंड पर ली थे, तो कोई भी प्रॉल्म ने आएगा, घर बराने के बाद हैंग को कार रेंडल से कॉल आता है, उन्होंने कहा कि तुमारी सीडी गाड़ी में ही रह गई है, इस सीडी पुलिस के पास चल सकते हैं, वरना तुम मुझे कुछ पैसे दे सकते हैं, उससे चुप रहने के लिए 10,000 डॉलास मांग रहा था, अगर उसने पे नहीं किया, तो डेक्स उसे मार डालेगा, वो एक बहुत बड़े ट्रबल में था, हैंग अपनी इक्स वाइफ के पास आकर उससे पैसे मांगता है, पर इक्स वाइफ उस पर और बेज़ादा खुस् पर जीने उसे मना करती है, उसने कहा कि एंडी को मेरी जरूरत है, अगली दिन वो कार रिंडल शॉप में आता है, और उसका आइडी मांगते है, हैंग ने किसी और नाम से ही गाड़ी ली थी, तो अपना आइडी और नहीं दे सकता, एक ट्रबल हो सकता था, पर उसने अपन कॉल आ रहे थे, वो बहुत ज़दा टेंशन में आ गया और अपनी ट्रग डिलर के पास गया, पर एंडी की कोई भी अपॉंट्मेंट नहीं थी, तो ट्रग डिलर उसे अंदर नहीं आने देता, फ्योनल के बाद एंडी के फादर ने उसे बात के थे, उसे कहते कि मैंने हमे जिना से कहता है, मैं कभी भी मेरे फादर की तरह नहीं बनना चाता था, इसी वज़े से मैंने कभी भी मेरे प्रॉल्लम्स तुम्हें नहीं बता है, हमारे रिलेशन्शिप को भी लेकर में बहुत दरता आ रहा हूँ, जिना समझ गई थी कि एंडी के साथ कुछ ना कुछ त जिना से जाने वाली थी, जिना ने कहा कि मुझे तुम्हारी लाइफ के बारे में कुछ भी पता नहीं है, आज कल चल के आ रहा है, इसके बारे में तुम मुझे कुछ भी नहीं बताते हैं, तुम मुझ पर थोड़ा भी धान नहीं देते, मेरा किसी और के साथ अफेल चल र करता है जिना ने कहा कि वो तुम्हारा ब्रदर ही है इसके बाद वो यहां से चली गए पैरलल में चाल्ज अब डिसाइड करते हैं कि इन्वेस्टिकेशन अब वो खुद करेंगे वो खुछ ज्वैलरी बिजनेस में थे तो कहा पर इल्लीगल ज्वैलरी सेल की जाती है इस सब करता है इसके बार में पता नहीं था पैसों के लिए लोग कुछ भी कर सकते हैं चाल्ज वहां से जाने लगया तो ओल्ड मैन एंडी का कार्ड उसे दे देता है यह देखने के बाद चाल्ज को शौक लगा वो सब कुछ समझ गये थे हैंग ने एंडी को कॉल किया और उसे ड फीचा करने लगे पीशा कर हैं लिए के चलो हम टेक से जाकर मिलते हैं रहा कंग से अगर हमने डिक को पेसे दिया तो हमें और वहारा लिक्षण लीकर जाता है ऊसके पास आने के बाद टूख किसे बहुत मारा और तेड के अंडी गन लेकर उसे मार डिलता है। हंग उसे डर गया। एंडी ने लॉकर से सब कुछ पैसे निकार लिया। जाते-झाते वह ड्रक डिलर को भी मार diğer है। हैंग ने कहां कि हमने रिज़्सब करने की जरुदत नहीं थी। एंडी कहता है कि वो ट्रग डिलर हमारे पीछे कैंग लेकर आता हम उसे बच नहीं सकते थे इसके बाद वो डारगली डिक्स के पास है उसे वो पैसे दिखाते है और एंडी ने उस पर गन लगा दिया उसे चेक करता है उसके बाद उसे भी उसने मार दिया घर पर बॉबी की वाइफ थी उसे भी हो मारने वाला था और हैंग उससे कहता है कि तुम ऐसा कर नहीं सकते हैं उसे मारने से पहले तुम्हें मुझे मारना पड़ेगा एंडी ने कहा कि यह बुरा आड़ा नहीं है मुझे तुम्हारे और जिना के बार में पता है हैंग ने कहा कि मुझसे बह बिल्लिंग से बाहर आते होई Charles ने हैंक को दीखा था और वहाँ से भाग जाता है वहाँ पुलिस पोचते हैं और एंडी को हस्पिटल में लाया गया एंडी ने चार्स को कहा कि वहाँ पर हम कोई भी करन लेकर जाने नहीं वाले थे कोई भी हट नहीं होने वाला था सब कोई बहुत ही जादा आउट ऑफ कंट्रोल हो गया चार्ल्स एंडी को सुला देते हैं एंडी की चेस्ट की नोर्स उन्हें अपने चेस्ट पर लगा दिया यानि कि होस्पीडल के किसी को भी पता ना चले इसके बाद उसे दम घोट कर मार देते हैं फिर से सब को जैसा था वैसा कर दिया और वो बहार आके और नर्स को बलाते हैं जीना के साथ अलग कंट्री में चला गया था इसे के साथ यह मूवी एंड हो जाती है यह हमें बता के जाती है कि गलत रास्ते का एंड कभी भी अच्छा नहीं होता सब लोगों को इसके लिए भूगत नहीं पड़ता है अग अगना आपका क्या रखिया